नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। Bhartiya kavyashastra के अंतर्गत आज हम अध्ययन करने जा रहे हैं काव्य गुण का। काव्य गुण की जो चर्चा है वह आचार्य भरत मुनि के समय से प्रारंभ हो गई है और आचार्य भरत मुनि का जो समय है वह है दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर दूसरी सती ईस्वी तक, दूसरी शताब्दी तक, जब उन्होंने नाट्य शास्त्र की रचना की थी और नाट्य शास्त्र में उन्होंने काव्य गुणों की चर्चा की। तब से लेकर आज तक Bhartiya kavyashastra में इस पर चर्चा हो रही है। तो चलिए देखने का प्रयास करते हैं कि काव्य गुण होता क्या है। काव्य के सौंदर्य में वृद्धि करने वाले और उसमें अनिवार्य रूप से नित्य विद्यमान रहने वाले धर्म को गुण कहते हैं। मतलब गुण का कार्य क्या होता है? काव्य के सौंदर्य में वृद्धि करना, और यह उसमें परमानेंटली विद्यमान होता है। हमेशा किसी सरस काव्य में गुण हमेशा विद्यमान होता है और इसे ही हम गुण कहते हैं। इसे यदि साधारण शब्दों में हम समझने का प्रयास करें तो जैसे कोई महिला है जो दिखने में साधारण है, कोई बहुत ज़्यादा खूबसूरत नहीं है, लेकिन यदि उसका व्यवहार अच्छा है, उसका गुण अच्छा है, तब वह उसके सौंदर्य में वृद्धि कर देता है। तो इस प्रकार गुण जो होता है वह उस महिला का आंतरिक तत्व है, उसका व्यवहार जो है उसके अंदर की बात है। वैसे ही काव्य का जो गुण होता है वह उसका आंतरिक तत्व होता है और उसमें सदैव विद्यमान रहता है, नित्य विद्यमान रहता है। काव्य के गुण की अवधारणा आचार्य भरत मुनि के समय से भी मान्य है। आचार्य भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में दस काव्य गुणों का उल्लेख किया है। इसको आपको याद रखना है क्योंकि परीक्षा में पूछा जा सकता है दस काव्य गुण कौन कौन से हैं आचार्य भरत मुनि के, इनमें कौन शामिल है कौन शामिल नहीं है। क्योंकि आचार्य भरत मुनि बहुत बड़े विद्वान हैं, Bhartiya kavyashastra के सबसे पुराने विचारक हैं, विद्वान हैं। तो इनके जो ये दस बिंदु हैं इनको तो आपको याद करना ही पड़ेगा, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, ये तो इसमें कोई समझने का कुछ है नहीं है। तो बस आचार्य भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में दस गुणों का उल्लेख किया है, तो ये दस जो संख्या आपको याद रखना है। पहला माधुर्य, ओज, प्रसाद, श्लेष, समता, सुकुमारता, अर्थव्यक्ति, उदारता, कांति और समाधि। इस प्रकार आचार्य भरत मुनि के अनुसार गुणों की संख्या कितनी है? दस है। आगे और देखते हैं। आचार्य भरत मुनि द्वारा विवेचित गुणों की तीन विशेषताएं हैं। आचार्य भरत मुनि ने जिन दस गुणों का उल्लेख किया है अपने नाट्य शास्त्र में, उन गुणों की क्या विशेषताएं हैं उन्हें हम इन तीन बिंदुओं में समाहित कर सकते हैं। तीन बिंदुओं में इसका उल्लेख हम कर सकते हैं। तो आचार्य भरत मुनि के अनुसार उनके जो दस गुण हैं उनकी क्या विशेषताएं होती हैं?
गुण काव्य या शब्दार्थ की शोभा में वृद्धि करने वाले तत्व है। गुण का कार्य क्या होता है? किसी काव्य के सौंदर्य में वृद्धि करना अथवा शब्दार्थ की शोभा में वृद्धि करना। शब्दार्थ मतलब शब्द का अर्थ, मतलब किसी काव्य को पढ़कर सुनकर उसमें जो प्रयुक्त जो शब्द हैं उनका जो आप अर्थ निकल कर आता है, जो आप अर्थ लगाते हैं, जो आप अर्थ समझते हैं, तो उसके सौंदर्य में वृद्धि करने वाले तत्व को गुण कहते हैं। तो गुण क्या, गुण का क्या काम होता है? काव्य के सौंदर्य में वृद्धि करना अथवा शब्दार्थ के सौंदर्य में वृद्धि करना। दूसरा है, गुण एवं अलंकार अलग होते हुए भी समान महत्व के हैं। गुण का काम भी होता है काव्य के सौंदर्य में वृद्धि करना और अलंकार का भी महत्व होता है काव्य के सौंदर्य में वृद्धि करना। तो आचार्य भरत मुनि के अनुसार गुण एवं अलंकार दोनों का समान महत्व होता है, यद्यपि वे दोनों अलग-अलग होते हैं, क्योंकि वे रसवादी आचार्य हैं। आचार्य भरत मुनि रसवादी आचार्य हैं। और तीसरा क्या है? रस के अनुकूल प्रयोग के कारण ही गुण काव्य की शोभा बढ़ाते हैं। अब अलग-अलग रस है, अलग-अलग है ना, जैसे वीर रस है या फिर शांत रस है या फिर अलग-अलग प्रकार के जितने भी रस होते हैं, उनके अनुकूल हम जब गुणों का प्रयोग करते हैं तभी काव्य की शोभा बढ़ती है। मतलब काव्य की शोभा कब बढ़ती है? जैसे रौद्र रस है, वीर रस है, इनके अनुकूल ही हमको गुणों का प्रयोग करना है और रस के अनुकूल प्रयोग में आने के कारण जो गुण है वे काव्य की शोभा बढ़ाते हैं। मतलब इसमें सामंजस्य होना दोनों के बीच बहुत ही जरूरी है। अब आचार्य दंडी ने क्या कहा है? आचार्य दंडी भी एक बहुत महान आचार्य, इनका कहना है आचार्य दंडी ने इन्हें महत्व देते हुए काव्य सौंदर्य विधायक तो माना है, किंतु अलंकारों के भीतर ही समेट लिया है। तो आचार्य दंडी का कहना है, इन्होंने कहा है कि ठीक है, ये जो गुण है ये काव्य के सौंदर्य में वृद्धि तो करते हैं जरूर, लेकिन इन्होंने उनको अलंकार के भीतर ही समाविष्ट कर लिया है। इनको कोई अलग बात नहीं मानी कि ये कोई अलग चीज है, गुण कोई अलग चीज नहीं है, ये अलंकार के भीतर ही शामिल है, ऐसा इनका कहना है। उनके अनुसार काव्य शोभा करने वाले सभी धर्म श्लेषादि गुण और उपमादि अलंकार अलंकार शब्द से ही वाच्य हैं। तो जैसे श्लेष गुण है, जैसे आचार्य यहाँ पर आपने देखा होगा, यहाँ पर जो श्लेष गुण है, ये ये जो श्लेष का गुण है ना, और अलंकार उपमा, यदि जो अलंकार है उपमा अलंकार, तो गुण जैसे श्लेष गुण है या उपमा अलंकार है, तो अलंकार कहने से इन सभी का बोध होता है। आचार्य दंडी के अनुसार अलंकार करने से श्लेष जैसे गुणों का भी बोध होता है और उपमा जैसे अलंकारों का भी बोध होता है। कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य है कि आचार्य दंडी ने अलंकार के अंदर ही गुण को भी शामिल कर लिया है, ये ध्यान में रखना है। अब आचार्य वामन का क्या कहना है? आचार्य वामन ने गुणों को काव्य का नित्य धर्म मानकर अलंकारों से अलग किया है। आचार्य वामन का कहना है कि काव्य का नित्य धर्म जो परमानेंटली विद्यमान रहता है काव्य में, जिसका अंत नहीं होता, हमेशा विद्यमान रहेगा, किसी भी काव्य में ये रहेगा। जैसे जो उष्णता है या गर्मी है, अग्नि का नित्य गुण है। कोई भी आग है, आग जल जल रही है तो उसमें क्या है, उसका नित्य गुण क्या होता है, उष्णता या फिर अग्नि होती है, वो हाथ को जलाएगी आग, है ना। तो वैसे ही वह उसका नित्य धर्म है, जलाना ही काम है अग्नि का। तो वैसे आचार्य वामन ने कहा है कि किसी भी काव्य में गुण तो परमानेंटली रहेंगे ही, वो उसका नित्य धर्म है, परमानेंट गुण है उसका, लेकिन ये अलंकार से अलग है। उनके उनके अनुसार अलंकार काव्य के अनित्य धर्म है, वे हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, किंतु गुणों की सत्ता तो अनिवार्य है। आचार्य वामन का यह कहना है कि किसी भी काव्य में गुण तो अनिवार्य रूप से विद्यमान रहेगा, भले ही उसमें अलंकार हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। मतलब अलंकार का होना या नहीं होना उतना जरूरी नहीं है, अलंकार हो भी सकता है काव्य में, अलंकार नहीं भी हो सकता, क्योंकि ये अनित्य धर्म है। लेकिन गुण का होना अनिवार्य है क्योंकि वे नित्य धर्म है। यह आचार्य वामन का कहना है। और आचार्य वामन ने गुणों को शब्दगत और अर्थगत दोनों माना है। इनके अनुसार काव्य गुणों की संख्या 20 है। मतलब आचार्य वामन के अनुसार गुणों की संख्या कितनी है, 20 है, जिसमें 10 जो हैं शब्दगत गुण हैं और 10 जो हैं अर्थगत गुण हैं, है ना। तो ये जो शब्दगत गुण है 10 और अर्थगत गुण है 10। तो आचार्य वामन ने गुणों को शब्दगत और अर्थगत दोनों माना है। 10 शब्दगत गुण होते हैं और 10 अर्थगत गुण होते हैं, ठीक है। और इनके अनुसार काव्य गुणों की संख्या क्या है, 20 है। ये भी ध्यान में रखना है नंबर। अब आचार्य आनंदवर्धन, ध्वनिवादी आचार्य आचार्य आनंदवर्धन ने गुणों को रस का अंग माना है। इनकी संख्या 3 है। ओज, प्रसाद और माधुर्य तक इन्होंने सीमित कर दिया है। आचार्य आनंदवर्धन का कहना है कि जो गुण जो है रस का ही अंग है, रस का ही हिस्सा है, कोई अलग चीज नहीं है। आचार्य आनंदवर्धन के अनुसार जो गुण है रस का ही अंग है, और इन्होंने गुणों की जो संख्या जो 10 और 20 से होते चली आई थी, इन्होंने इसको लिमिट कर दिया, सीमित कर दिया। इनके अनुसार गुणों की संख्या 3 है, ओज गुण, प्रसाद गुण और माधुर्य गुण। ये ध्यान में रखना है आपको। आचार्य मम्मट, ये भी बहुत महान आचार्य हैं। आचार्य मम्मट के अनुसार जैसे शौर्य आदि आत्मा के नित्य धर्म है, वैसे ही माधुर्य आदि गुण रस के नित्य धर्म है। आचार्य मम्मट ने भी गुणों की संख्या 3 ही मानी है। तो जैसे शौर्य है, कोई बहुत वीर है, उसमें शौर्य विद्यमान है, तो यह शौर्य उसके शरीर का गुण नहीं है, बल्कि उसकी आत्मा का गुण है। शौर्य या वीरता जो है किसी व्यक्ति की आत्मा का गुण होता है, शरीर का गुण नहीं होता। तो यह आत्मा का नित्य धर्म है। ठीक वैसे भी जो माधुर्य है, माधुर्य रस के नित्य धर्म है, मतलब रस में हमेशा माधुर्य होगा ही। कोई भी जो रस है उसके अंदर मतलब माधुर्य तो होना ही चाहिए, मतलब रस में परमानेंट विद्यमान होते हैं गुण। आचार्य मम्मट के अनुसार भी गुण 3 प्रकार के होते हैं। आचार्य मम्मट ने भी गुणों की संख्या 3 ही मानी है, यही प्र, ओज, प्रसाद और माधुर्य। आचार्य भामह, आचार्य भामह और आचार्य मम्मट ने माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण, इन तीन काव्य गुणों को ही मान्यता दी है। और बाद के जितने भी आचार्य हुए, इनके बाद जितने भी आचार्य आए, उन्होंने इन्हीं तीन गुणों, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण को ही मान्यता प्रदान की। वास्तव में इनका मानना है कि इन तीन गुणों के अंतर्गत ही जितने भी गुण हैं काव्य गुण, वे इनके अंतर्गत ही आ जाते हैं। अब बाद में तो हमारे संस्कृत के आचार्य हो गए, बाद में जो हिंदी के भी जो जाने माने आचार्य हुए, इन्होंने भी केवल तीन गुणों को ही महत्व प्रदान किया। लेकिन दो ऐसे आचार्य हुए, आचार्य देव और आचार्य भिखारी दास, इन्होंने पुनः गुणों की संख्या दस मानी है। तो इस प्रकार गुणों के विवेचन का भी एक लंबा इतिहास है। मतलब गुणों के ऊपर विचार विमर्श काफी लंबे समय तक होता आ रहा है, लेकिन वर्तमान समय में केवल तीन गुणों, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण को ही विद्वानों के द्वारा मान्यता प्रदान कर दी गई है। अब भारतीय काव्यशास्त्र में गुण को काव्यात्मा का धर्म माना गया है। अब काव्य की आत्मा अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग प्रकार से विचार किया है। किसी ने काव्य की आत्मा रस को माना है, किसी ने अलंकार को माना है, किसी ने ध्वनि को माना है। लेकिन जो गुण है यह काव्य काव्य का अनिवार्य धर्म है, काव्य आत्मा का अनिवार्य तत्व है। चाहे वह ध्वनि हो, चाहे रस हो, चाहे अलंकार हो, इसमें जो अनिवार्य रूप से जो धर्म विद्यमान रहेगा वह रहेगा गुण। काव्य की आत्मा रस है। काव्य की आत्मा को यदि हम रस मान लेते हैं कि काव्य की आत्मा रस है आचार्य भरत मुनि के अनुसार, तो जो गुण है रस का धर्म है। जैसे उष्णता अग्नि का धर्म है, अग्नि का गुण है कि वह जलाएगी, वैसे ही जो गुण है किसका धर्म है? रस का धर्म है। रस में गुण विद्यमान रहेगा ही, अर्थात गुण रस के अंतरंग तत्व है, ये अंदर का तत्व है और रस में सदैव विद्यमान रहते हैं। नीरस काव्य में गुण नहीं रहते। तो कुल मिलाकर जो काव्य सरस काव्य है, जिसको पढ़ने और सुनने से हमें आनंद की अनुभूति होती है, तो उस सरस काव्य में हमेशा गुण विद्यमान रहता है और गुण जो है रस का अंतरंग तत्व है, उसका आंतरिक तत्व है। तो मेरे हिसाब से आप इस विवेचना को भली भांति समझ गए होंगे। अब हम इन तीन काव्य गुणों माधुर्य, ओज और प्रसाद का विस्तृत विवेचन करेंगे, इस पर हम चर्चा करेंगे, इसको समझने का प्रयास करेंगे। तो वर्तमान समय में जितने भी विद्वान हैं उन्होंने केवल तीन गुणों को ही मान्यता प्रदान की गई है और वर्तमान समय में यह मान लिया गया है कि काव्य के तीन ही गुण होते हैं, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण। और ऊपर के विद्वानों ने, चाहे संस्कृत के आचार्य हों चाहे हिंदी के आचार्य हों, विद्वान हों, जिन्होंने विभिन्न गुणों की जो चर्चा की है वह इन तीन गुणों के अंदर ही शामिल हैं। ठीक है ना। तो हम पहले माधुर्य गुण को देख लेते हैं। माधुर्य गुण क्या होता है? माधुर्य का अर्थ होता है मिठास। श्रुति मधुर शब्दों का ऐसा विन्यास जो सहृदयों को अपनी सरसता और मधुरता से द्रवीभूत और आह्लादित कर दे, वह माधुर्य है। तो ये शब्द भले ही आपको कठिन लगते होंगे लेकिन है बहुत सरल। आपको बार बार शब्दकोश देखने की आवश्यकता होगी। मैं आपको बार बार बोलता हूं कि आप शब्दकोश जरूर देखें।
तो माधुर्य का अर्थ होता है मिठास, और श्रुति मधुर मतलब जिसको सुनने से हमको मिठास का एहसास होता है। किसी कविता को जब आप सुनते हैं तब आपको बहुत ही मिठास का अनुभव होता है। अरे जो सहृदय की अवधारणा क्या होती है? जो काव्य का जो पाठक है या काव्य का जो श्रोता है या फिर नाटक का दर्शक है या नाटक का श्रोता है या पाठक है, उसको पढ़कर यदि उसके मन में फीलिंग्स एंड इमोशंस जागृत होते हैं, उसकी भावनाएं उद्वेलित होती हैं, मतलब कुछ महसूस होता है, उससे जुड़ता है, वो सामंजस्य स्थापित करता है, उसे हम कहते हैं सहृदय। तो काव्य अथवा नाटक का पाठक अथवा श्रोता को हम कहते हैं सहृदय। तो कोई ऐसा काव्य, माधुर्य का अर्थ क्या होता है? माधुर्य वह गुण है जो अपनी सरसता से और मधुरता से उसको द्रवीभूत कर देता है। द्रवीभूत मतलब उसकी भावनाओं को जगा देता है, बहुत ही भावुक हो जाता है वो, और आह्लादित कर देता है, बहुत ही प्रसन्न कर देता है कि वाह मजा आ गया। तो यही गुण क्या होता है? माधुर्य होता है। कुल मिलाकर जहां पा-, जहां काव्य पाठ से पाठक या श्रोता का अंतःकरण द्रवित होकर आनंदमग्न हो जाता है, वहां माधुर्य गुण होता है। जैसे कोई कवि सम्मेलन हो रहा है, किसी कवि ने ऐसे बहुत ही मधुर पंक्तियां पढ़ी और उसको पढ़कर लगा वाह क्या बहुत ही जबरदस्त है, तो इसे हम क्या कहते हैं? माधुर्य गुण कहते हैं, ठीक है ना। तो माधुर्य गुण कहाँ कहाँ विद्यमान होता है? माधुर्य गुण किन किन रसों में आता है, किन किन रसों में शामिल रहता है? जैसे श्रृंगार रस है, करुण रस है, शांत रस है, इसमें यह विद्यमान रहता है, ठीक है ना। और सरस और मधुर वर्णों से युक्त काव्य शब्दावली हृदय को द्रवीभूत कर देती है। मतलब कोई काव्य ऐसा है जिसमें बहुत ही सरस शब्दों का प्रयोग किया गया है, बहुत ही मधुर शब्दों का प्रयोग किया है, मीठे मीठे शब्दों का प्रयोग किया गया है, तब इसको सुनकर या पढ़कर जो पाठक का जो हृदय है जो है द्रवीभूत हो जाता है, वह उससे जुड़ जाता है भावनात्मक रूप से, मतलब उसकी भावनाएं, उसकी संवेदनाएं उस काव्य से जुड़ जाती है। जैसे उदाहरण है, एक उदाहरण देख सकते हैं हम इसका माधुर्य गुण का। कंकन किंकिन नुपुर धुनि सुनी, कहत लखन सन राम हृदय गुनी, मानव मदन दुंदुभी दिन्नी, मनसा विश्व विजय कहें दिन्नी। तो ये एक मैंने कुछ पंक्तियां यहाँ पर कोट की हैं, यदि आप ऐसी पंक्तियां लिखते हैं तो आपको अच्छे अंक मिलेंगे। तो जब भी आप इस प्रकार की किसी अवधारणा को परीक्षा में लिख रहे हैं तो ज़रूर उसमें इन पंक्तियों को शामिल करें, इससे आपको अंक बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं और अवधारणा भी आपकी पूरी तरह से, मतलब अवधारणा भी पूरी तरह से स्पष्ट हो जाती है। माधुर्य गुण का लक्षण है, किसी काव्य में माधुर्य गुण है यह हमको कैसे पता चलता है? तो माधुर्य गुण के लक्षण क्या होते हैं? माधुर्य गुण युक्त काव्य में ट वर्ग, आपको मालूम है कि जो व्यंजन के कुछ अलग अलग वर्ग बनाए गए हैं, व्यंजन के क वर्ग मतलब क ख ग घ ङ, च वर्ग च छ ज झ य, ट वर्ग ट ठ ड ढ ण, त वर्ग त थ द ध न, प वर्ग प फ ब भ म, य वर्ग य र ल व, श वर्ग श श श ह, क्षेत्रज्ञ, ये जो संयुक्त व्यंजन है। तो ये ये जो जो छोटी छोटी बातें ना आपको याद रखनी है ना, तो इन बातों को आपको आपको याद रखना है। हालांकि भाषा विज्ञान का विषय है, लेकिन मैं आपको बता दिया हूँ। तो कई बार छात्रों को ऐसा लगता है कि खाली मैं अपना जो यहाँ पर पावर पॉइंट हो उसको पढ़कर चला जाता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मैं आपको वर्बली भी ये सारी चीज़ें बता सकता हूँ, लेकिन तब आप भली भांति उसको समझ नहीं पाएंगे। और इसके बाद ये होता है कि आप मुझसे नोट्स की भी अपेक्षा रखते हैं या कहीं आपको नोट्स को पढ़ने के लिए मिल जाए, तो इसलिए मुझे ये सारी चीज़ें तैयार करनी होती है, ठीक है ना। और इससे एक व्यवस्था बनी रहती है, एक सिस्टमेटिक तरीके से हम चीज़ों को प्रेजेंट कर पाते हैं पावर पॉइंट से। लेकिन छात्रों का अपना वो ओपिनियन रहता है, ठीक है आपकी इच्छा है, आप क्या सोचते हैं। तो माधुर्य गुण का लक्षण क्या होता है? माधुर्य गुण युक्त काव्य में ट वर्ग, ट ठ ड ढ आदि के कठोर वर्ण, जो ट वर्ग है इन्हें कठोर वर्ण कहा जाता है, तो ऐसे वर्णों का प्रयोग नहीं किया जाता। लंबे समास युक्त पद, जो लंबे लंबे पद होते हैं, दो तीन शब्दों को जोड़कर हम एक शब्द बना देते हैं, है ना। जैसे राजीव रंजन कमल नयन, ऐसे कोई लंबा एक वाक्य बना दिया हमने शब्द, कमल नयन राजीव रंजन, इस टाइप का, तो वो लंबे समास युक्त पद हो गया। और र के संयोग से बने हुए शब्दों का प्रयोग वर्जित है। र के प्रयोग से जब हम कोई शब्द वगैरह हम बनाते हैं, चाहे नीचे वाला र हो या ऊपर वाला र हो, तो इनका प्रयोग यहाँ पर वर्णित है। अब ये ओज गुण है, माधुर्य गुण आप समझिए, मतलब मिठास का एहसास होना चाहिए पढ़कर या सुनकर, इसे हम कहते हैं माधुर्य गुण, ठीक है ना। इसके बाद ओज गुण, जैसे आपने उसका पढ़ा होगा रसखान का, मानुष हो तो वह रसखानी बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, तो इसमें एक मिठास है, एक प्यार है, भगवान कृष्ण के प्रति समर्पण है। अब ओज गुण है, ओज ओज गुण क्या होता है? ओज का अर्थ है तेज, तीव्रता, दीप्ति। काव्य में ऐसा वर्ण विन्यास जो पाठक या श्रोता में उत्साह, स्फूर्ति, आवेश आदि जागृत कर दे, तो इसे ओज गुण कहते हैं। ओज गुण पता है आपको, वीर रस से संबंधित होता है, वीर या रौद्र, तो जिसको पढ़कर आपकी भुजाएं फड़कने लगे, वीर रस की जो कविता है आप में आनंद एकदम मतलब जोश पैदा कर दे, आप में स्फूर्ति पैदा कर दे, मन में उमंग उल्लास स्फूर्ति पैदा कर दे, तो इसे क्या कहा जाता है? ओज गुण कहा जाता है। जिस काव्य में ओज गुण रहता है उस काव्य को पढ़कर या सुनकर पाठक के हृदय में उल्लास और उमंग जन्म ले लेता है, जोश पैदा हो जाता है, स्फूर्ति पैदा हो जाती है, आवेश पैदा हो जाता है, क्रोध आ जाता है, एकदम गुस्सा, इसे कहा जाता है ओज गुण। जिस काव्य को पढ़कर या सुनकर हृदय की भावनाएं उद्दीप्त हो जाती है, उद्दीप्त मतलब ज्वाला की तरह जलने लगती है, एकदम उद्दीप्त हो जाना, तेज हो जाना, और मन में उत्साह, स्फूर्ति, तेज, आवेश आदि उत्पन्न हो जाता है, उस काव्य में ओज गुण होता है, ठीक है ना। जैसे कि चंद्रगुप्त जी, जैसे जयशंकर प्रसाद जी की का एक नाटक है चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त में ये पंक्तियां आती हैं, प्रयाण गीत है। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। तो जैसे इसको ढंग से पढ़ेंगे आप, एकदम वीरस में आप में एकदम आवेश आ जाएगा। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। इस पर अलग अलग तरीके से आप पढ़ सकते हैं, तो आपको पढ़ के लगेगा यार कुछ मतलब जबरदस्त तरीके से जोश आ रहा है, तो इसे कहा जाता है ओज गुण। तो ये चंद्रगुप्त जयशंकर प्रसाद जी की रचना है।
तो ओज गुण कौन कौन रसों में पाया जाता है? ओज गुण पाया जाता है वीर रस की कविताओं में, रौद्र रस की कविताओं में, भयानक और विभत्स रस की कविताओं में ओज गुण पाया जाता है। क्योंकि आपको मालूम है कि ये जो गुण होते हैं ये रस के नित्य धर्म होते हैं, रस में विद्यमान होते हैं। तो अलग अलग रसों में अलग अलग प्रकार के गुण विद्यमान होते हैं, उन दोनों में सामंजस्य होता है, तभी वह काव्य, तभी हमें जो काव्य में सौंदर्य के दर्शन होते हैं, सौंदर्य उसमें परिलक्षित होता है। मेरे हिसाब से आज का ये लेक्चर आप लोग को बहुत अच्छा लग रहा होगा, आप एंजॉय कर रहे होंगे। और यदि आपने अभी तक देखते हुए यहाँ तक आ चुके हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरी गुजारिश है कि आप इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि मेरे लेक्चर मैं बहुत ही मेहनत करके बनाता हूँ, बहुत गहराई से अध्ययन करने के बाद मैं बहुत ही सरल शब्दों में इन चीज़ों को लेकर आता हूँ, ठीक है ना। अब ओज गुण क्या होता है? ओज गुण के लक्षण, ओज गुण के लक्षण क्या होते हैं? ओज गुण में द्वित, द्वित मतलब जो दो, एक शब्द दो दो बार आता है, जैसे तत्व में आता है ना, तत्व तत्व कर्तव्य, तो ओज में द्वित जो दो बार आते हैं। संयुक्त अर्ध र, आधे र आते हैं, हाँ, संयुक्त अर्ध र वर्णों के साथ ट वर्ग, ट ठ ड ढ ड के कठोर वर्णों का प्रयोग होता है तथा लंबे समास युक्त पदों की भी अधिकता रहती है। इसमें द्वित्व वर्ण आते हैं, जैसे त है, त दो बार आ गया। संयुक्त अर्धर मतलब जैसे क्रम आ गया, क्रम ही नीचे रहता है रेफ, और कर्म में रेफ ऊपर रहता है। जैसे मैं लिखकर बता देता हूं तब आप समझ पाएंगे। अर्धरा जैसे बोलते हैं ये क्रम है, क्रम, ये रेफ हो गया। और यदि हम लिख दिए कर्म तो ये ऊपर का आधा रा हो गया, समझ रहे हैं? तो यहाँ पर आधा रा नीचे में है, यहाँ पर नीचे में है, और यहाँ पर ऊपर में आधार। इस टाइप के अर्धरा वर्णों का प्रयोग होता है। इसमें कठोर वर्णों का प्रयोग होता है। ट वर्ग को कठोर वर्ण कहा जाता है, ट ठ ड ढ ट वर्ग। और लंबे समास युक्त पदों की अधिकता रहती है। राजीव रंजन कमल लोचन एक शब्द है, तो मैं उदाहरण दे रहा हूं, इस पर मीनिंग पे मत जाइएगा। तो ये लंबे समास युक्त ऐसे पदों की यहाँ पर अधिकता रहती है, इसे हम कहते हैं ओज गुण, ठीक है ना। जैसे देखिए यहाँ पर आपने देखा समुज्ज्वला, हिमाद्री तुंग, इस टाइप के। अब प्रसाद गुण क्या होता है? प्रसाद का शाब्दिक अर्थ है प्रसन्नता, खिल जाना या विकसित होना। वस्तुतः प्रसाद गुण युक्त काव्य को पढ़कर या सुनकर सहृदय का चित्त प्रसन्न हो जाता है, मन खिल जाता है, इसलिए इसे प्रसाद गुण कहते हैं। मतलब प्रसाद गुण को पढ़ने से आपका मन बहुत प्रफुल्लित हो जाता है, खुश हो जाता है। ज्यादा इसमें आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, तो पढ़ के बहुत ही अच्छा लगता है आपको, मन खिल जाता है, खुशी। तो प्रसन्नता खिल जाना या विकसित हो जाना। तो माधुर्य गुण में एक तरह से थोड़ा सा रोमांस है, लेकिन यहाँ पर प्रसाद गुण में क्या होता है, सिर्फ प्रसन्नता है, खिल जाना या विकसित हो जाना। तो इसको पढ़ने से हमारा चित्त प्रसन्न हो जाता है, मन खुश हो जाता है, इसलिए इसे प्रसाद गुण कहते हैं। और दूसरी जो बहुत बड़ी खासियत है प्रसाद गुण की, वह क्या है? जहां कविता का अर्थ और भाव पढ़ते या सुनते ही समझ में आ जाए और पाठक या श्रोता के चित्त में व्याप्त होकर उसे भाव विभोर कर दे, वहां प्रसाद गुण होता है।
तो कोई कविता ऐसी है जिसको आप पढ़ते हैं या सुनते हैं तो आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं होती, बहुत कठिन शब्दों का प्रयोग नहीं होता, बहुत ही सरल और सहज होता है और उसको सुनते ही आप बहुत ही भाव विभोर हो जाते हैं, भावुक हो जाते हैं, बहुत ही मजा आ जाता है आपको। इसे कहा जाता है प्रसाद गुण। जहां पर आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, बहुत आसानी से चीज़ें समझ में आ जाती हैं और आपका मन भी प्रसन्न हो जाता है, तो वहां पर हो जाता है प्रसाद गुण। सरल सरस तथा सीधे सादे शब्दों की रचना में प्रसाद गुण होता है। तो ऐसी कविता में क्या होता है, प्रसाद गुण होता है। जैसे उदाहरण के लिए, सुख दुख के मधुर मिलन से यह जीवन हो परिपूर्ण, फिर घन में ओझल हो शशि, फिर शशि से ओझल हो घन। ये मैंने एक उदाहरण दिया हुआ है, ऐसे ही आप कई उदाहरण यहाँ पर देख सकते हैं। तो जिस भी कविता को पढ़ने से तुरंत आपको अर्थ समझ में आ जाता है और आपका मन खुश हो जाता है, तब उसे हम क्या कहते हैं, प्रसाद गुण कहते हैं। प्रसाद गुण का लक्षण क्या होता है? तो ये प्रसाद गुण जो जहाँ पे होता है उस कविता में ज़्यादा ज़्यादा प्रतीकात्मकता बिंबात्मकता नहीं होती है। तो प्रतीक और बिंबों का बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं होता, पढ़कर तुरंत आपको समझ में आना चाहिए। प्रसाद गुण का लक्षण है अर्थ की स्पष्टता प्रसाद गुण की प्रमुख विशेषता है। मतलब तुरंत पढ़ते ही आपको अर्थ स्पष्ट हो जाता है, किसी व्याख्या या कार की अथवा आलोचक की आवश्यकता नहीं होती, किसी टीचर की आवश्यकता नहीं होती। भावों के अनुसार इसमें कोमल तथा कठोर सब तरह के वर्णों का प्रयोग किया जा सकता है। तो इसमें कोमल वर्ण का भी प्रयोग किया जा सकता है, कठोर वर्ण जैसे ट वर्ग है, समासयुक्त पदावली, इनका भी प्रयोग किया जाता है, लेकिन वे सरल होते हैं। तो भावों के अनुसार इसमें कोमल तथा कठोर दोनों ही प्रकार के वर्णों का प्रयोग कर सकते हैं। वर्ण मतलब जैसे क ख ग घ इनको वर्ण कहते हैं। प्रसाद गुण सभी रसों के उत्कर्ष में सहायक हो सकता है। मतलब प्रसाद गुण का जरूरी नहीं है कि शांत रस में ही रहे। प्रसाद गुण क्या है, सभी प्रकार के रसों को बढ़ावा देने में, उनके साथ सामंजस्य स्थापित करने में सहायक हो सकते हैं। तो प्रसाद गुण का प्रयोग सभी रसों के साथ में किया किया जा सकता है। अब काव्य गुणों का सहृदय के चित्त पर प्रभाव। ऊपर हमने जो तीन काव्य गुण देखा है, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण, इनका सहृदय के चित्त पर क्या प्रभाव पड़ता है? सहृदय मतलब काव्य का जो पाठक अथवा श्रोता है, अथवा नाटक का जो पाठक अथवा दर्शक है, इसे हम कहते हैं सहृदय। तो जो उस काव्य को सुनता है या पढ़ता है उसे हम कहते हैं सहृदय। तो सहृदय के चित्त पर, उसके मन पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसको हम देखते हैं। माधुर्य गुण चित्त में द्रुति उत्पन्न करता है, अर्थात वह चित्त को द्रवित करता है। द्रवित करता करना मतलब भावुक हो जाना, किसी के दुख से दुखी हो जाना, किसी सुख से प्रसन्न हो जाना, किसी बात से द्रवित हो जाना, है ना। आपने किसी गरीब महिला को भीख मांगते हुए देखा और आपका हृदय द्रवित हो गया। जैसे निराला जी की एक रचना है, वह तोड़ती पत्थर, देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर। तो निराला जी ने जब देखा होगा उस महिला को जो इलाहाबाद के पथ पर कड़ी दोपहरी में पत्थर तोड़ रहे थे, तो उनका हृदय द्रवित हो गया और द्रवित होकर उन्होंने काव्य रचना की। और उसको जब हम पढ़ते हैं तो हमारे मन में भी वो भावना, उसके प्रति हमारी संवेदना जागृत हो जाती है कि वो जो महिला तपती दोपहरी में पत्थर तोड़ रही है, कोई पेड़ पौधा भी नहीं है वहां पर, उसके नीचे नहीं बैठी। तो यह हृदय तो ऐसे ही माधुर्य गुण में क्या होता है, द्रवित हो जाता है हमारा। जैसे राम और सीता का मिलन होता है वहां पर, है ना, उपवन में, तो उनके एक दूसरे के प्रति जो फीलिंग्स और इमोशंस हैं, तो उस टाइप के इमोशंस मतलब हमको द्रवित करते हैं। तो ओज गुण चित्त में दीप्ति उत्पन्न करता है, अर्थात वह मन में उत्साह का संचार करता है। जैसे भूषण की जो कविता पढ़ेंगे या फिर आप आल्हा पढ़ेंगे, है ना, आल्हा जो आल्हा खंड जिसको हम बोलते हैं, आल्हा परमाल रसो जगनिक का, तो आल्हा खंड में जैसे हम पढ़ते हैं, जैसे में कुछ पंक्तियां आती है, बारह बरस ले कुकर जिए, तेरह बरस ले जिए सिदार जिए सियार, है ना, बरस अठारह छत्री जिए आगे जीवन को धिक्कार। तो इस टाइप की जो पंक्तियां हैं, है ना, खटखट खटखट तेगा बोले बाजे खटक खटक तलवार, तो इस टाइप के जो है ना, तो हमारे मन में क्या उत्साह और उमंग का होता है। जैसे हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती, तो हमारे मन में एक उत्साह और उमंग और उल्लास पैदा होता है इसको पढ़कर। तो ये हो गया उत्साह का संचार करता है ओज गुण। प्रसाद गुण चित्त को व्याप्ति प्रदान करता है, व्यापकता प्रदान करता है। इसलिए प्रसाद गुण युक्त काव्य पढ़ने या सुनने से पाठक या श्रोता का मन उदार होता है। तो प्रसाद गुण चित्त को व्याप्ति प्रदान करता है, वसुधैव कुटुंबकम की भावना जागृत करता है हमारे अंदर कि पूरी दुनिया मेरा परिवार है, दूसरों के मतलब है ना, मतलब हमको उदारता उत्पन्न करता है हमारे मन में, चीजों के प्रति हम उदार होते हैं, तो इसे हम कहते हैं प्रसाद गुण। तो ये हमारे चित्त को व्याप्ति प्रदान करता है, हमारी सोच को, हमारी भावनाओं को व्यापकता प्रदान करता है। इसीलिए जब प्रसाद गुणयुक्त काव्य कोई पाठक पढ़ता है अथवा सुनता है तो उसका मन उदार हो जाता है, उसके मन में उदारता उत्पन्न हो जाती है। अब हम निष्कर्ष निकालते हैं इन काव्य गुणों का क्या महत्व है, क्या क्या हमने अभी तक पढ़ा है। तो निष्कर्ष में उन्हीं सब चीजों को लिखना होता है जो हमने ऊपर उल्लेख किया है, उसको संक्षेप में लिखना कहलाता है निष्कर्ष। कभी जब आप परीक्षा में उत्तर लिखते हैं तो शुरुआत का जो हिस्सा रहता है वह रहता है इंट्रोडक्शन या फिर प्रस्तावना, वो जरूर लिखा करें, प्रस्तावना शब्द लिखने की जरूरत नहीं है। और अंत में आप निष्कर्ष जरूर लिखें, यदि आप लिखित परीक्षा दे रहे हैं तो अंत में निष्कर्ष जरूर लिखें, निष्कर्ष लिखना आवश्यक होता है, जैसे आप निबंध वगैरह में लिखते हैं तो निष्कर्ष शब्द आपको लिखना है। तो इस प्रकार गुण का क्या अर्थ होता है? वैशिष्ट मतलब विशेषता, शोभाकारी धर्म मतलब उसके सौंदर्य में वृद्धि करने वाला धर्म, और दोष का भाव। इस प्रकार गुण का अर्थ क्या होता है? वैशिष्ट, शोभाकारी धर्म या दोष का भाव होता है। और गुणों की संख्या के विषय में विद्वानों में मतभेद है। आचार्य भरत मुनि ने काव्य के दस गुण बताए हैं और आचार्य वामन के अनुसार शब्द के दस और अर्थ के दस गुण होते हैं, अर्थात आचार्य आचार्य वामन के अनुसार गुणों की संख्या हो जाती है बीस। इसी प्रकार महाराज भोज नाम के जो विद्वान हैं इनके अनुसार गुणों की संख्या है चौबीस। इसी प्रकार आचार्य आनंदवर्धन के अनुसार आचार्य आनंदवर्धन ने रस के धर्म रूप में गुण को माना है, मतलब रस का ये हमारा हिस्सा उन्होंने माना है गुण को। और इस प्रकार चित्त अर्थात अंतःकरण या मन की तीन अवस्थाओं द्रुति, दीप्ति और व्यापकत्व के आधार पर केवल तीन गुणों माधुर्य, ओज और प्रसाद को स्वीकार किया है। आचार्य आचार्य आनंदवर्धन के अनुसार मन की तीन अवस्थाएं होती हैं। पहली अवस्था है द्रुति, तो द्रुति का संबंध है माधुर्य गुण से। दूसरा है दीप्ति, मन की जो दीप्ति वाली अवस्था है उसका संबंध है ओज गुण से, इसका संबंध है इससे। और जो व्यापकत्व का संबंध है प्रसाद से। तो आचार्य आनंदवर्धन के अनुसार मन की तीन अवस्थाएं होती हैं। पहली अवस्था है द्रुति, द्रुति का संबंध माधुर्य गुण से होता है। मन की दूसरी अवस्था है दीप्ति, दीप्ति का संबंध ओज गुण से होता है। और मन की तीसरी अवस्था है वह है व्यापकत्व, अर्थात व्यापकता, इसका संबंध होता है प्रसाद गुण से। आचार्य मम्मट ने दस गुणों का खंडन कर आचार्य आनंदवर्धन द्वारा प्रतिपादित तीन गुणों को ही मान्यता प्रदान की है। तो आचार्य भरत मुनि ने जो दस काव्य गुण बताए थे उसका खंडन कर दिया आचार्य मम्मट ने, और वे आचार्य आनंदवर्धन ने जो प्रतिपादित किया है कि काव्य के केवल तीन गुण होते हैं, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण, उन्हीं तीनों को मान्यता प्रदान की है। और आचार्य मम्मट जो अत्यंत विद्वान आचार्य थे, इनके मत को बाद के प्राय सभी आचार्यों ने स्वीकार कर लिया। उनके बाद जितने भी आचार्य आए, चाहे वे पाश्चात्य, चाहे वे भारतीय काव्यशास्त्र के आचार्य हों अथवा आधुनिक हिंदी साहित्य के आचार्य हों, बाद में उन्होंने उसे स्वीकार कर लिया है। और इन्हीं तीन गुणों का नाम है माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण। मेरे हिसाब से आप लोगों ने इस अवधारणा को बहुत अच्छी तरह से समझ लिया होगा। और इसका ये जो कंटेंट यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिसके लिए आप चिंतित रहते हैं नोट्स के लिए। तो यहाँ पर आप मेरे सारे कंटेंट मेरी वेबसाइट पर अवेलेबल रहेंगे, वहाँ पर जाकर आप पढ़ सकते हैं। तो निश्चित रूप से आप लोगों की अवधारणा स्पष्ट हो गई होगी। और अंत में मैं बस हमेशा यही कहता हूँ कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। साथ ही इस वीडियो लेक्चर को लाइक करें और अपने मित्रों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।